हमारे साथ बात करने के लिए हैं सासाराम से लोजपा के उम्मीदवार rameshwar chaurasia, जो इस चुनाव से ठीक पहले तक भारतीय जनता पार्टी में थे और भारतीय जनता पार्टी के बहुत महत्वपूर्ण पदों में रहे हैं, राष्ट्रीय सचिव रहे हैं, कई राज्यों में सह प्रभारी के रूप में rameshwar chaurasia ने काम किया। लंबा समय BJP में आपने बिताया, उसके बाद अचानक आपको लोजपा से चुनाव लड़ना पड़ रहा है, ऐसा क्यों?
देखिए, ऐसी परिस्थिति हमारे प्रदेश के एक दो नेताओं ने बना दी कि 30 साल से काम करने के बाद भी जब सम्मान नहीं मिले और साजिश हो, केंद्रीय नेताओं का इसमें कोई दोष नहीं है और सभी लोग इस बात को जानते हैं, तो उसमें कोई ऑप्शन बचता नहीं है। 30 साल जो राजनीतिक जीवन में हमने पब्लिक सेवा का प्रण लिया था, आखिर उसको पूरा करने के लिए कोई रास्ता तो तलाशना था। और चिराग पासवान जी का ऑफर आया, हम्म, उन्होंने आग्रह किया और मैंने भी स्वीकार किया। एक बार तो, एक बार तो मैं लेकर के सिंबल लौटा दिया था नड्डा जी के आग्रह पे, लेकिन मैं, मैंने ही फिर चिराग जी से कहा कि जनता का प्रेशर है, मैं लड़ना चाहता हूं, तो उन्होंने किसी को दिया हुआ सिंबल लौटा के मुझे दिया।
वोटिंग है,
तो इस
रामेश्वर जी, आज वोटिंग है, वोट डालने आप निकल रहे हैं, आ, क्या लगता है कि सासाराम की जनता आपको आ, पसंद करेगी, आपको वोट करेगी?
देखिए, आज तो वोटिंग का टाइम है, हाँ, आज तो पॉलिटिकल बयान दे नहीं सकते, लेकिन मैं यही जनता से अपील करूंगा, न सिर्फ सासाराम की जनता बल्कि प्रदेश में 71 सीटों पर चुनाव हो रहा है, सभी लोग निकल करके और अपने मताधिकार का प्रयोग करें और सोच समझ करके करें कि 15-15 साल लोगों ने देखा है, तो मुझे पूरी उम्मीद है कि जनता निकलेगी और वोट करेगी।
भारतीय जनता पार्टी एक कैडर बेस्ड पार्टी है, भारतीय जनता पार्टी से चुनाव जीतना आसान होता है, लेकिन आपको लगता है कि लोजपा से चुनाव लड़कर आप वहां तक पहुंच पाएंगे?
देखिए, हम पब्लिक में रहते हैं, जनता के बीच रहते हैं, जो जनता कहती है वही करना पड़ता है। अब भारतीय जनता पार्टी के लोग प्रदेश में बैठ के साजिश करेंगे। आखिर मैं कहीं भी प्रभारी हूँ, मैं हूँ तो बिहार प्रदेश का, लेकिन यहाँ बैठे कुछ लोग, लोगों को काम करने वाले लोग, संगठन के लोग पसंद नहीं आते। उसमें मैं ही नहीं हूँ, आपको मालूम है, और बहुत सारे लोग हैं, तो इसमें कोई विकल्प बचता नहीं था। आप समझ रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी राजनीतिक दृष्टि से तो मेरी माँ के बराबर है और माँ को कोई छोड़ना नहीं चाहता, जिसकी भारतीय जनता पार्टी ने भी बहुत कुछ दिया है। मैं भी भारतीय जनता पार्टी के लिए समर्पित रहा हूँ, सब कुछ छोड़ करके। मैं जब जेएनयू में पढ़ता था तो युवा की राजनीति छोड़ करके सीधे भारतीय जनता पार्टी में आ गया। उस समय माननीय नड्डा जी राष्ट्रीय अध्यक्ष हुआ करते थे, मैं उनकी टीम में था और लगातार पदाधिकारी भी रहा, प्रदेशों के प्रभारी भी रहा। तो वैसे में आप ही समझे कितना दुख होता होगा छोड़ के आने में, लेकिन ऐसी मजबूरियां उत्पन्न कर दी थी, ऐसी परिस्थितियां उत्पन्न कर दी थी प्रदेश के लोगों ने कि मेरे पास कोई विकल्प नहीं बचा था। मैं लास्ट मोमेंट तक वेट किया, क्योंकि सासाराम और नोखा की परंपरागत सीटों को त्यागना और दे देना हर आदमी को मालूम है, जनता को मालूम है, कार्यकर्ता को मालूम है कि साजिश का हिस्सा था।
चौरसिया जी, एक अंतिम सवाल, क्या उम्मीद आपको लगती है कि जनता आपका साथ देगी?
अब जनता तो साथ दे रही है, तभी तो मैं चुनाव लड़ रहा हूँ। हाँ, और मैं जनता से अपील करता हूँ कि भारी भरकम लोग घरों से निकलें और मतदान केंद्रों पर जाएं और वोट दें।
धन्यवाद हमसे बात करने के लिए। rameshwar chaurasia थे जो वोट डालने के लिए निकले हैं, वो अपना वोट कास्ट करेंगे। सासाराम से चुनाव लड़ रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी में लंबे समय तक काम करने के बाद अब इस चुनाव में लोजपा के उम्मीदवार हैं। कैमरामैन राजेश कुमार के साथ नीरज पांडे, ABP News, सासाराम।